हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो SAC कोचिंग चैन्टर, दोस्तों आज की वीडियो में बात करें मैथ के प्रेशनों की और ये सभी मैथ के प्रेशनों बहुत ही इंपोर्टेंट हैं क्योंकि रेलबे एक्जाम हो, एंटीपीस एक्जाम हो, कोई भी एक्जाम हो, इसी टाइप के क ऐसा की सा कितना है, ये पूछा गया है, तो दोस्तों, इस कばें questioning मैं बात करूं, ये time and work का क्वे है, ये time and work का क्वेशन हमारे और भी वीडियो में तो इस वीडियो के description में लिंक हमारे देख लेना, तो आप यहाँ पर simply लिख लिजये, क्या लिखेंगे? A, B, C, ये दिया गया, लिख लिजे A कितने दिन में कर रहा, 5 दिन में कर रहा, तो 5 लिख लेंगे B आपको कर रहा, 10 में, तो 10 लिख लेंगे C कर रहा, 15 तो 15 लिख लेंगे अब आपको क्या करना होगा, इन 3ों का LCM लेना होगा तो दो बार ये आपका चला जाएगा ठीक है दोस्तों आप देखें आपको करना क्या है A का कितना निकल क्या है 15 B का कितना निकल क्या है 3 C का कितना निकल क्या है 2 और आप से पूछा गया है B का हिस्सा कितना है यह आपसे दूस्तों पूछा गया है तो आपको करना क्या होगा देखें बी का पूछा गया है तो बी का पूछा गया है तो क्या रखेंगे बी का उपर रखेंगे बी का और बाकी तीनों को जोड़के नीचे लेखेंगे तो छै तीनों दो ग्यारा ठीक है दोस्तों और तो चौबिस तो आप का अंसरो जाएगा दिखें कॉंसरोप्शन मैच कर रहा है और सी आपका मैच कर रहा है यदि आपसे बी की जगा एका हिस्ता पूछा जाता तो क्या लिखते उपर 6 लिखते 6 बटे 11 हो जाता तीनों का जोड़के नीचे लिखना है एका पूछा जाता त चे और नों को प्रसकर लिखते 6 बटे 11 हो जाता यदि आपको बीजी का पूछा जाता तो तीनों को प्लसकर लिखते वह बटे में क्या हो जाता तो उमीद करता हूं दोस्तों ये कोशन आपको बहुत अच्छे से समाझ में आ गया होगा आपको टाइम एंडिकर बरके 240 रुपय में कम कर दिता है तो उसे 15-5% की हानी होती है मेच का आरंभिक मूल क्या है यह आपसे पूछा गया है देखे जब भी आपको ऐसा कोश्चन दी जाए पहले लाब दिया गया हो बाद में क्या दिया गया हो हानी लाब हानी दी गई हो तो आपको करना क्या हो का ठीक है धी तोको अब द propagate 30, 240 के बराबर है तो 1 पर्संट लेख चेन के बराबर होगा सबसे पहले एक परसेंगे तो एक परसन यहां पर आठ के बराबर होगा एक परसन आठ के बराबर होगा chakra तो 100 परसन जो निकालेंगे किसीटीज का मैं किया नीकालते निकालते हैं वो आपसे दोस्तों पूछा गया है तो वो से कैसे निकालेंगे देखिए यह कितना दिया गया आपको 800 दिया गया है लेकिन आपसे पूछा क्या गया है 25% लाप क्या पूछा गया है तो 800 का क्या करेंगे आप 25% निकालेजे इंटू 25 कर दीजे डिवैड में 100 कर दीजे देख क्या हो जाएगा दोस्तों आपका answer हो जाएगा देखे कौन सब्सक्राइब आपका यहाँ पर मैच कर रहा है दोस्तों यह question आपका लाव और हानी का question है इस वीडियो में लाव और हानी का मैं एक ही यही question बताऊँगा यदि आपको और question देखने है लाव आनी के तो इस वीडियो के discuss में आपको link मिल जाएगा वहां से आप लाव आनी के और भी प्रश्णों को देख सकते हैं question प्रश्ण भी अब कराए है और जो जजा में पूछे जाते हैं वो प्रश्ण भी हमने कराए हैं तो description में आके देख लीजेगा आप देखेंगे दोस्तों अगला question अगला question है एक पेड़ पर कुछ तोते बैठे हैं पेड़ के नीचे बकरिया चर रही हैं उनके पैरों की संख्या 90 और सिरों की संख्या 35 है तो तोतों की संख्या ग्याद करो ठीक है friends अब देखिए इस question की अगर मैं बात करूं तो इस question को आपको घर से करके देना होगा देखिए ये question मैं नहीं करा हुआ इस question को यदि आप कर सकते हैं तो करके आप मुझे comment box में बताइए मैंने इस type के सभी question कराई हैं उसका link description मिल जाएगा वहाँ से वीडियो को देखने के बाद concept clear हो जाएगा उसके बाद आप इस question को करके मुझे answer दीचे यदि आपको ये question करना आता है पहले स तो आप comment box में हमें इस concept बता सकते हैं जदि इस type के question आपको नहीं आते हैं तो आपको इस वीडियो के description link मिल जाएगा वहाँ से देख लीजेगा पूरा concept आप समझ जाएगे उसके बाद जैसा भी question आपसे पूछा जाएगा आप उसे चुटकियों में solve कर देंगे दोस्तों